छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट के लिए इस वक्त की सबसे बड़ी बिग ब्रेकिंग न्यूज़ जो है अपडेट निकल कर आ रहा है। आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी अपडेट है कि छत्तीसगढ़ में जो है अगले तीन महीनों में जो है सात हज़ार पदों पर जो है भर्ती आप लोगों का होना है और इसके लिए जो है भर्ती विज्ञापन भी जारी हो चुका है। मंत्री जी ने खुद इस संबंध में कहा है कि तीन महीने में जो है सात हज़ार पदों पर जो है भर्ती होना है, क्योंकि छत्तीसगढ़ में जो है बहुत ही जॉब वैकेंसीज आप लोगों को इस वक्त देखने को मिल रहा है। एक के बाद एक जो है नई नई नोटिफिकेशन जो है जारी हो रहा है और एग्ज़ाम्स भी हो रहे हैं। जैसे छत्तीसगढ़ में जो है शिक्षक के दस हज़ार वैकेंसीज था तो ये बढ़कर आपका बारह हज़ार चार सौ नवासी पोस्ट हो गया और सी जी टेट का एग्ज़ाम जो है अट्ठारह सितंबर को हुआ और सी जी में सी जी पी एस सी में प्यून चपरासी भृत्य का जो है पच्चीस सितंबर को जो है एग्ज़ाम्स हुआ। तो ठीक इसी तरह आप लोगों के अगले तीन मह तीन महीनों में जो है सात हज़ार वैकेंसीज आप लोगों के लाने वाला है और आप उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो तीन महीनों में जो है सात हज़ार पदों पर जो है भर्ती आपका होना है। तो आप लोग जो है गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी से एग्ज़ाम्स की तैयारी करना जो है स्टार्ट कर दीजिए, अच्छे से कीजिए। जितना ज़्यादा आप मेहनत करते हैं उससे कहीं अधिक आप जो है मेहनत कीजिए। यदि आप एक बार अच्छे से परिश्रम कर लेते हैं, एक बार अच्छे से मेहनत कर लेते हैं, हार्ड वर्क कर लेते हैं, फुल डेडिकेशन के साथ पैशनेट होकर, तो आपका एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो जाएगा और आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा। क्योंकि आपको बताना चाहता हूँ कि अगले साल 2023 में आपका जो है छत्तीसगढ़ में चुनाव है। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि इतने ज़्यादा वैकेंसीज इसलिए आ रहे हैं और मंत्री जी इसीलिए बोल रहे हैं क्योंकि छत्तीसगढ़ में जो है अगले साल जो है 2023 में जो है चुनाव होना है और चुनाव से पहले आपका बहुत ही ज़्यादा जॉब वैकेंसीज देखने को मिलेगा। तो इसीलिए जो है गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज एग्ज़ाम्स की तैयारी जो है अच्छे से कीजिए। आपको बताना चाहता हूँ 2023 में जो है सितंबर अक्टूबर अगले साल तक, पिछले अब अगले एक साल तक जो है आप लोगों के लिए नई नई वैकेंसीज जो है आने वाला है। अभी से स्टार्ट हो गया है और अगले साल तक आपका जो है सितंबर अक्टूबर तक चलेगा और नवंबर दिसंबर में जो है आपका चुनाव ही होना है। तो मंत्री जी ने कहा है कि सात हज़ार पदों पर जो है भर्ती होना है, मतलब कि सात हज़ार वैकेंसीज आप लोगों के लिए आया है। तो आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही अच्छा अवसर है और जो स्टूडेंट अभी ट्वेल्थ पास आउट हुए हैं, बारहवीं पास है, हम सभी स्टूडेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा जॉब वैकेंसीज हैं और जिनका ग्रेजुएशन कंप्लीट है उन लोगों के लिए भी। तो सभी स्टूडेंट के लिए जो है गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज निकल कर आया है और आप जो है किस तरह से तैयारी कर सकते हैं जिससे आपका जो है सिलेक्शन हो जाए। और सात हज़ार पोस्ट जो निकलने निकलने वाला है अगले तीन महीनों में, उसमें जो है कौन-कौन से पोस्ट जो है शामिल है वो भी डिटेल्स आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना ताकि आप लोगों को बारीकी से सभी जानकारी जो है अच्छे से मिल पाएगा।
तो आपको बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में जो है एक के बाद एक नई नई वैकेंसीज आ रहे हैं, चाहे वो आपके सहकारिता विभाग में समिति प्रबंधक और सुपरवाइज़र का पोस्ट हो। सुपरवाइज़र और समिति प्रबंधक के भी तीन हज़ार पोस्ट जो है निकले हैं। और आपको बताना चाहता हूँ कि जब से छत्तीसगढ़ राज्य बना है, राज्य गठन के बाद जो है पहली बार सहकारिता विभाग में जो है समिति प्रबंधक और सुपरवाइज़र के जो है तीन हज़ार पोस्ट जो है निकला। इससे पहले जो है इतने हाई लेवल पोस्ट जो है कभी भी नहीं निकाला गया था। तो इस बार जो है आप लोगों के लिए तीन हज़ार पोस्ट जो है निकल कर आया और इसके लिए भी भर्ती विज्ञापन आपका जारी हो चुका है। आपका ट्रैफिक पुलिस का भर्ती होना है, जेल प्रहरी के भर्ती होना है, अमीन पटवारी का होना है, हॉस्टल वार्डन का होना है, एडीओ का होना है, या आरआई का, रेवेन्यू इंस्पेक्टर का भर्ती होना। तो बहुत ही नई नई वैकेंसीज आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो बस आप लोगों को अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी आपको अच्छे से करना है, आपको किसी और के बारे में नहीं सोचना है, सिर्फ आपको अपने मेहनत करना है। जितना ज़्यादा हो सके आपको हार्डवर्क करना है, अच्छे से स्टडी करना है, ताकि आपका सिलेक्शन जो है हो जाए और आपका जॉब जो है अवश्य मिलेगा यदि आप उसके लिए अच्छे से मेहनत करते हैं, फुल कॉन्फिडेंस के साथ, डेडिकेटेड के साथ जो है अगर अच्छे से मेहनत करेंगे तो आपको जो है उसका रिज़ल्ट जो है देखने को मिलेगा और आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से हो जाएगा। तो छत्तीसगढ़ में जो है अगले तीन महीनों में जो है सात हज़ार सात हज़ार वैकेंसीज कम नहीं है। तो सात हज़ार वैकेंसीज़ के लिए हर वैकेंसीज़ के लिए लगभग चार से पाँच लाख जो है फॉर्म ज़रूर आएंगे, क्योंकि बेरोज़गारी का दर जो है इस स्तर जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। पहले इतना ज़्यादा बेरोज़गारी नहीं था जो इस वक्त आपका इक्कीसवीं सदी में 2022 में आपको जो है देखने को मिल रहा है। इससे पहले इतना ज़्यादा बेरोज़गारी आज तक देखने को नहीं मिला था, लेकिन अब बेरोज़गारी बहुत ही ज़्यादा है। तो ऐसे में जो है हर वैकेंसीज़ के लिए जो है लगभग तीन से चार लाख जो है फॉर्म अवश्य आएंगे। तो हमको फॉर्म के बारे में जो है नहीं सोचना है कि तीन चार लाख फॉर्म आएंगे तो हम सभी स्टूडेंट के बीच कहाँ कंप्लीट कर पाएंगे, हमारा सिलेक्शन कहाँ से हो पाएगा। आपको ऐसा नहीं सोचना है, सिर्फ आपको अच्छे से तैयारी करना है। तैयारी करने के लिए आपको बताना चाहता हूँ, cg vyapam में, cg vyapam की तैयारी यदि आप करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको छत्तीसगढ़ के बारे में जो है कम्प्लीटली नॉलेज होना चाहिए। यदि आप cg vyapam की तैयारी कर रहे हैं और आपको छत्तीसगढ़ के बारे में पता नहीं है तो आप एग्ज़ाम्स को कहाँ से क्वालिफाई करेंगे। छत्तीसगढ़ में आपका छत्तीसगढ़ के इतिहास, छत्तीसगढ़ की संस्कृति, छत्तीसगढ़ के भूगोल, छत्तीसगढ़ के उद्योग, शिक्षा, प्रशासनिक ढांचा, सभी चीज़ों के बारे में दिया रहता है। तो छत्तीसगढ़ की कम्प्लीटली जानकारी पाने के लिए आपको कंपटीशन एकेडमी हरिराम पटेल सर का छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन लेना, जिससे आपके छत्तीसगढ़ की तैयारी जो है अच्छे से हो पाएगा और आपको सभी चीज़ों के बारे में जो है बहुत अच्छे से जानकारी मिलेगा। तो छत्तीसगढ़ के लिए आप जो है कंपटीशन एकेडमी हरिराम पटेल सर का बुक जो है ले सकते हैं। इसके साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ करंट अफेयर्स के बारे में, क्योंकि करंट अफेयर्स का ज्ञान होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है, आवश्यक है। समसामयिकी घटना चक्र के बारे में कि कब कौन से खिलाड़ी को जो है कौन से पुरस्कार मिला, करंट अफेयर्स के नॉलेज होना। तो सीजी करंट अफेयर्स के लिए सबसे पहले तो आपको विकास फरक का मासिक पत्रिका लेना है, इसके साथ ही आपको अर्जुना का करंट अफेयर्स लेना है। तो छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर्स के लिए आपको जो है दोनों से तैयारी करना है और इंडियन वर्ल्ड करंट अफेयर्स के लिए आपको प्रतियोगिता दर्पण लेना है, जो आपका मंथली मैगजीन रिलीज़ होता है। तो इस तरह से आपके जो है कंपटीशन की तैयारी जो है अच्छे से हो पाएगा और आपको जो है सभी चीज़ों के बारे में जो है नॉलेज मिल जाएगा। तो छत्तीसगढ़ में जो है अगले तीन महीनों में जो है सात हज़ार पदों पर जो है भर्ती होना है। मंत्री जी ने खुद कहा, मंत्री जी ने अगर बोल दिया तो बोल दिया और सच में जो है होगा। माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा बहुत ही अच्छा कदम नई नई वैकेंसी जो है निकाले जा रहे हैं। उनको बहुत ही ज़्यादा धन्यवाद देते हैं कि बहुत स्टूडेंट के भविष्य को देखते हुए नई नई वैकेंसीज जो है निकाल रहे हैं। तो आप भी अपना तैयारी जो है अच्छे से कीजिए ताकि आपका सिलेक्शन जो है हो जाए। आपका सिलेक्शन अवश्य रूप से हो पाएगा यदि आपको खुद पर बिलीव है तब। तो प्लीज़ अगर वीडियोस आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं आप लोगों को जानकारी जो है सबसे पहले मिल सके। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, अपना ओपिनियन बताइए कि आप लोगों को वीडियो जो है कैसा लगता है। तो इसी तरह से मेरे चैनल पर आप सभी को न्यू न्यू वीडियो जो है मिलते रहेंगे। और कोई किसी भी प्रकार के कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट कर सकते हैं और आप सभी के कमेंट का मैं रिप्लाई जो है ज़रूर दूंगा। धन्यवाद आप सभी स्टूडेंट का।